मसूरी शहर में स्वास्थ्य सेवाएँ दिन प्रतिदिन बद से बदतर होती जा रही हैं। शहर के दो सरकारी अस्पतालों में सुविधाओं का अकाल पड़ा हुआ है। सुविधाएँ नहीं होने से लोगों को उपचार के लिए शहर से 35 किलोमीटर दूर देहरादून जाना पड़ रहा है। सरकारी अस्पताल में किसी भी छोटी बड़ी बीमारी के जाँच के लिए कोई सुविधा तक नहीं है।
असुविधाएँ तो बहुत है, जो आम पब्लिक है उनको बहुत असुविधाएँ हो रही है। और आप देखिए मुख्यमंत्री जी भी करीब कई बार घोषणाएँ करके जा चुके हैं, लेकिन उस पर अभी तक कोई अमल नहीं हुआ। तो जो आम पब्लिक है उनको बहुत असुविधाएँ हो रही है। एक अकेला सेंट मैरीज अस्पताल है यहाँ पर, और इतनी ज़्यादा भीड़ हो जाती है कि संभालना मुश्किल हो जाता है डॉक्टर।
सुविधा तो नंबर एक तो यहाँ पे पैथोलॉजी की नहीं है, जो कि हमें जो है लैब में जाना पड़ता है नीचे, और वो काफ़ी महँगा बैठता है। एक गरीब आदमी जो मजदूर तबका है तो वो कैसे उसे सहन कर पाएगा, कैसे खर्च कर पाएगा, अपना कितना खर्चा कर पाएगा। दूसरा यहाँ पे इमरजेंसी जो वार्ड है उसमें एक ही बेड है, और अगर खुदा ना खास्ता पर्यटक स्थल है, यहाँ पे कोई हादसा हो जाता है, ज़्यादा इमरजेंसी वो आदमी आ जाते तो उसे कैसे वो कर पाएँगे यहाँ पे। दूसरा यहाँ पे जो सिविल हॉस्पिटल है वो काफ़ी सालों से निर्माणाधीन है, वो पूरा ही नहीं हो पाया कार्य।
मसूरी शहर में 20 लाख से अधिक पर्यटक घूमने आते हैं। साथ ही मसूरी से लगे ग्रामीण क्षेत्र से भी लोग अपना उपचार करने के लिए मसूरी आते हैं, लेकिन मसूरी आते ही लोगों को निराशा हाथ लगती है। कोई सैलानी अगर थोड़ा ज्यादा बीमार हो गया तो चिकित्सक दून रेफर कर देते हैं।
से मैंने यहाँ चार्ज संभाला, मेरे को ये जो अस्पताल यहाँ पे मिला है, पता चला ये रेड क्रॉस की बिल्डिंग में चल रहा है। बड़ी मुश्किल से हमने 12 बेड यहाँ पे बनाए हुए हैं आईपीडी के लिए, लेकिन हमारे पास स्टाफ नहीं है, जिसकी वजह से हम इतना रिस्क नहीं ले सकते कि हम आईपीडी करें। और डॉक्टर हमारे पास सारे 50-50 से ज़्यादा उम्र के हैं, उनसे मैं क्या इमरजेंसी करवाऊंगा। वार्ड बॉय मेरे पास दो हैं और twenty four into seven duty कराना मेरे लिए संभव नहीं है। पैथोलॉजी में समस्या है क्योंकि हमारे पास पैथोलॉजिस्ट नहीं है और दो तीन मशीनें हैं जो कि होनी आवश्यक हैं, लेकिन समय समय पर डिमांड हमने करी है एंड वहाँ से भी लेटर आए हैं कि डिमांड भेजो, तो डिमांड हमने करी है। हो सकता है दो तीन महीने में वो मशीनें भी हमें उपलब्ध हो जाएं।
cm ने आचार संहिता लगने से पहले शहर के निर्माणाधीन सिविल अस्पतालों का दौरा कर व्यवस्था ठीक करने का आदेश दिया था, लेकिन स्वास्थ्य सेवा अभी तक ठीक नहीं हुई है। Devbhoomi News के लिए मसूरी से आशीष भट्ट।